नमस्कार दोस्तों, health and kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं चटनी, hari chutney. इसके लिए मैंने यहाँ पे नारि नारियल का बुरादा लिया हुआ है। ये है चने की दाल जो सीखी हुई है, नमक है, शक्कर है, ये नींबू का रस है, दही है, ये अदरक, लहसुन और मिर्ची है। चार कलियां लहसुन की ली है मैंने, दो मिर्ची ली है, हरी मिर्च, और ये है धनिया। तो अब हम रेसिपी के लिए स्टार्ट करते हैं। ये जो चटनी है ये आप इडली के साथ खा सकते हो, डोसे के साथ खा सकते हो, ढोकले के साथ खा सकते हो। ढोकले के बीच में सैंडविच ढोकला जो बनाते हैं उसमें भी आप इसको लगा के खा सकते हो। अभी मैंने यहाँ पे नारियल का बुरादा लिया। इसके बाद मैं ये जो भुनी हुई दाल है ये मैं डाल रही हूँ। सैंडविच में भी हम इसे यूज़ कर सकते हैं। ये धनिया जो धो के मैंने लिया हुआ था इसको मैं डाल रही हूँ। ये हरी मिर्च, लहसुन और अदरक ये ले रही हूँ। इसके ही साथ ये नमक और शक्कर दोनों एक साथ ही डाल रही हूँ मैं। इसमें मैंने नमक और शक्कर डाली है। और ये जो नींबू का रस है, ये एक नींबू नींबू मेरे पास बड़ा सा नींबू था, इसका मैं इसके लिए मैंने आधे नींबू का ही रस लिया हुआ है। और ये दही, ये करीब करीब एक चम्मच बड़ा चम्मच दही है। इसमें ज़्यादा पानी का इस्तेमाल नहीं करना है, करना है पर ज़्यादा नहीं, क्योंकि अभी जो मैं इसको घुमाने पीसने वाली हूँ, ये दही का ही जो पानी है उसी में हमें इसको पीसना है पहले। अगर ज़रूरत लगे तो फिर हम इसमें पानी डाल सकते हैं। आप देख सकते हैं कि मैंने जब इसको ग्राइंड किया तो ये ऐसा हुआ है। हमें और थोड़ा इसको ग्राइंड करना है, ज़्यादा इसको पतला नहीं बनाना है, दरदरा ही रखना है। और मैंने यहाँ पे दो से तीन टेबलस्पून पानी भी यूज़ किया हुआ है।
आप देख सकते हैं ये हमारी जो चटनी है ये रेडी हो चुकी है। मैं इसको निकाल रही हूँ। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, आपके दोस्तों और फैमिली के साथ शेयर करना। Thank you.